सर नेक्स्ट सेक्शन है हमारा कैपिटल एसेट के अंदर। यहाँ पे सबसे पहली बात, जो ये लैंड ज़मीन है, अगर हम इसे बेचेंगे, पहले तो ये बताइए क्या ये कैपिटल एसेट्स है कि नहीं है? ये जो मैं लैंड बना रहा हूँ, क्या ये कैपिटल एसेट्स है या नहीं है? तो बड़ी बेसिक सी बात है सर, ये कैपिटल एसेट्स है, है ना कैपिटल एसेट्स तो नहीं, रेजिडेंशियल हाउस नहीं, मैं कैपिटल एसेट्स की बात करता हूं। कैपिटल एसेट्स की डेफिनेशन में क्या कहता है? इमूवेबल प्रॉपर्टी हुआ तो सर वो तो है ही। अब ये कैपिटल एसेट्स दो तरीके का यहां पे हो सकता है, या तो ये सिर्फ जमीन है या फिर यहां पे खेती, यानी एग्रीकल्चर एक्टिविटी हो रहा है। अगर यहां पे एग्रीकल्चर एक्टिविटी हो रहा है तो दो जगह हो सकता है ये खेती, या तो आपके रूरल एरिया में हो सकता है या अर्बन एरिया में, या तो गांव में हो सकता है या तो शहर में हो सकता है। सर या तो रूरल एरिया में होगा या अर्बन एरिया में। अगर मैं रूरल एरिया की बात करूं, रूरल एरिया की बात करूं और अर्बन एरिया की, सर रूरल और अर्बन में क्या डेफिनेशन है, डिफरेंस है सर, अभी पता चल जाएगा। सरकार ने अगर इस पे खेती कर रहे हो, खाली जमीन है तो कहीं भी हो भैया टैक्सेबल होगा। अगर सिर्फ आप इस पे खेती कर रहे हो तो सरकार ने किसानों को ना बहुत बेनिफिट दिया हुआ है, एग्जेम्पशन बोला हुआ है कि आपसे हम इस बात पे टैक्स नहीं लेंगे, इस बात पे नहीं लेंगे, आप खेती करिए, आप अपने आप को सर्वाइवल करिए, अच्छे से रहिए, लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ाइए। तो कहा गया जो गांव में रहते हैं उनसे हम टैक्स नहीं लेंगे। तो सर जब टैक्स नहीं लेंगे तो इसको कैपिटल एसेट से भी बाहर कर दिया गया डेफिनेशन में। बोला गया कैपिटल एसेट सारे के सारे इमूवेबल प्रॉपर्टी होंगे, लेकिन उसमें एग्रीकल्चर लैंड जो कि रूरल एरिया में है वो इंक्लूड नहीं होगा। मैंने नीचे नोट में भी बताया था। यानी सर अर्बन एरिया वाला जो होगा, अर्बन एरिया वाला होगा वो इंक्लूड होगा। अब सर रूरल एरिया में कैसे पता चले, इसका पूरा दायरा है। जब हम एग्रीकल्चर चैप्टर करेंगे तो वहां पे मैं पूरा सीक्वेंस बताऊंगा कि आपके 10 किलोमीटर में एमसीडी वाले आते हैं, पॉपुलेशन इतना होना चाहिए, 5 किलोमीटर में इतना है, 20 किलोमीटर में इतना है, वो पूरा है। अभी फिलहाल इस चैप्टर के अंदर आपको पता होना चाहिए रूरल एरिया का हमारा कैपिटल एसेट्स ही नहीं है, तो जब इसको बेचेंगे तो capital gain भी नहीं लगेगा। यानी सर जब अर्बन एरिया में आपका कैपिटल एसेट्स हुआ तो क्या अर्बन एरिया में अगर आपका खेती कर रहे हो तो क्या ये कैपिटल एसेट्स है क्या? आप बोलेंगे सर शहर में कहां खेती होती है, मैं बता रहा हूं दिल्ली में होता है। किसी ने देखा है दिल्ली में खेती होते हुए?
बहुत जगह दिल्ली के अंदर होता है खेती। तो दिल्ली के अंदर अब देखो यहाँ पे ऐसा इसलिए बोला गया क्योंकि बोला किसान के लिए इनकम माफ कर देते हैं, और एग्रीकल्चर इनकम बोलता है आप दो एक्टिविटी कर लो, बेसिक एक्टिविटी और सब्सिक्वेंट एक्टिविटी, यानी आप अगर खुद ही खेती कर रहे हो और उसको फिर काट भी खुद ही रहे हो तो आपका मान लेंगे एग्रीकल्चर एक्टिविटी। रूरल एरिया में किसान रूरल को बोला गया, अर्बन को नहीं बोला गया। अगर अर्बन को बोला होता तो पता चल रहा होता कि दिल्ली के अंदर भी खेती है, लोग बाग क्या करते, घर बनाते, घर के छत पे खेती करते और उस घर को बेच देते, बोल देते ये मैं खेती कर रहा हूँ यहाँ पे, और ये जो मैं खेती कर रहा हूँ ये हो गया हमारा एग्रीकल्चर एक्टिविटी, और एग्रीकल्चर एक्टिविटी अगर सरकार ने माफ कर रखा है तो हमने इस पे टैक्स देना नहीं है, उसे कैपिटल एसेट से ही बाहर कर देते लोग बाग। तो बोला भैया अर्बन वाले को बाहर नहीं करेंगे। किसान ने बोला भैया ठीक है, आप मेरी चालाकी को समझ गए हो, आप इसे बाहर नहीं कर रहे, इसके ऊपर टैक्सेबल लगाओगे, लेकिन मैंने क्या करा है, मेरे पास एक खेत है। अब आपको पता है खेत जितना ज्यादा बड़ा होगा ना आपका, उतने अच्छे से आप खेती एक कर पाओगे। मेरे पास एक खेत है, मैंने इस खेत को सोल्ड कर दिया और मैंने एक बड़ा ले लिया जहाँ पे मैं अच्छे से कर पाऊँ अपनी सारी खेती, एग्रीकल्चर एक्टिविटी बड़े अच्छे से कर पाऊँ। तो अब मुझे क्या टैक्स ले लोगे? मैंने ये पाँच लाख रुपए का, पाँच हजार का खरीदा था, मेरे जितने भी पूर्वजों ने खरीदा था कभी पाँच हजार रुपए में, आज पचास लाख का बेच दिया, तो क्या आप मेरे, मैंने खरीदा भी तो है सर पचास लाख का, तो क्या इस पे आप मेरे से टैक्सेबल ले, ले लोगे क्या? मेरा पर्पस टैक्स कमाना नहीं है, मानते हैं हम अर्बन में लेकिन टैक्स नहीं है, हम खेती करना चाहते हैं, एक बड़ा खेती लेते हैं। तो गवर्नमेंट ने बोला तुम्हें भी हम अलाउड कर देंगे ऐसे काम करते हो, और तुम्हें जो अलाउड करेंगे ना वो करेंगे सेक्शन 54 बी के अंदर। ये कैपिटल बी है, याद रखना, स्मॉल बी लिखते ही मार्क्स नहीं मिलेगा। बोला अगर कोई भी अर्बन एग्रीकल्चर लैंड को आप बेचते हो और अर्बन एग्रीकल्चर लैंड को बेचने के बाद वो भी लॉन्ग टर्म होना चाहिए। सर कंडीशन क्या रखा गवर्नमेंट ने, कंडीशन देखिए आप, 1961 से टैक्स बन रहा है तो 1961 से अब तक की चालाकी आपको पढ़नी है। कंडीशन रखा गवर्नमेंट ने, बोला भैया सबसे पहले एग्रीकल्चर लैंड कौन सा है, एग्रीकल्चर लैंड उसको मानेंगे हम जिसपे आपने वर्क किया हुआ हो। ऐसा नहीं कि आज ही आपने स्टार्ट किया, एग्रीकल्चर में नर्सरी वगैरह सब कुछ आ जाता है, आपने आज ही स्टार्ट किया और बोलो एग्रीकल्चर लैंड है डिडक्शन ले लेंगे, ऐसा नहीं है। एग्रीकल्चर का मतलब आपने इसके ऊपर खेती किया हो कम से कम दो साल, इसका प्रूफ आपके पास होना चाहिए।
या तो आपने, या तो आपके मम्मी पापा ने, या आपके दादा दादी ने, आपके परिवार वालों ने अगर इस जमीन पे खेती किया है तब मानेंगे ये एग्रीकल्चर लैंड है, पहला कंडीशन। दूसरा, इस एग्रीकल्चर लैंड को जो बेचोगे हमेशा लॉन्ग टर्म होना चाहिए, लॉन्ग टर्म होगा तभी हम आपको डिडक्शन देंगे। डिडक्शन देंगे, कैसे डिडक्शन मिलेगा? तीसरा सर, आपको यहाँ पे जो खेत खरीदोगे तो आप फिर बोलोगे हमें टाइम चाहिए, तो सर एक साल पहले खरीद लो प्लानिंग के साथ, और दो साल बाद कंस्ट्रक्शन तो करोगे नहीं खेती में आप, तो उसके लिए आपको नहीं मिलेगा। एक चीज और ध्यान रखना, एक होता है ड्वेलिंग हाउस। ड्वेलिंग हाउस क्या होता है सर? एग्रीकल्चर में पढ़ेंगे, ड्वेलिंग हाउस होता है खेत में आप देखोगे ना कई घर बना लेते हैं उस खेत की रखवाली करने के लिए, तो उस घर को भी अगर कोई बेचता है तो वो एग्रीकल्चर हाउस माना जाएगा। अगर गाँव में बेचा जा रहा है तो capital gain से बाहर होता है, उसे बोलते हैं ड्वेलिंग हाउस। ठीक है, कंडीशन नंबर वन, जो जमीन बेच रहे हो दो साल तक आपने उस पर खेती किया हुआ हो और वो लॉन्ग टर्म होना चाहिए, एक साल पहले खरीदा हो, अगर खरीदोगे तब डिडक्शन मिल जाएगा और दो साल बाद भी खरीदोगे तब भी आपको डिडक्शन मिल जाएगा। सर घर कहां खरीदना है, सॉरी घर लैंड कहां पे खरीदना है? सर जो जमीन खरीदना है ना आपको, आपकी इच्छा है, खरीदना आपको एग्रीकल्चर लैंड ही है। टैक्स प्लानिंग के लिए आप खरीदो रूरल वाला, यानी गांव वाली जमीन खरीद लो, ताकि फिर दोबारा जब कभी बेचो तो वो क्या हो जाए, टैक्स फ्री। क्योंकि अगर मैंने गांव वाली जमीन खरीद लिया, रूरल वाली जमीन खरीद लिया, तो कैपिटल एसेट्स ही नहीं है जब मैं दोबारा बेचूंगा तो। शहर वाली अगर आप खरीदते हो, यानी आप कहीं भी खरीद सकते हो, या तो आप रूरल का खरीदो या आप तो आप अर्बन का खरीदो। अगर आप शहर वाली खरीदोगे तो कंडीशन लगा देंगे तीन साल तक बेचना अलाउड नहीं है। यानी सारा का सारा कहानी लगभग लगभग पीछे वाला आ जाता है। बस यहां पे एक कंडीशन आ जाता है कि उस वहां पे ऐसा नहीं था कि उस घर में आपको इतने साल रहना है, यहां पे बस आगे आपको खेती करना है वहां पे, तब आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। ये कब मिलेगा सर? आपको एग्रीकल्चर लैंड ही बेचना है और खरीदना भी क्या है, एग्रीकल्चर। आपने बोला सर मैंने एक घर बेच दिया, घर बेच दिया पचास लाख का, और एक खेत का मैंने जमीन खरीद लिया, एग्रीकल्चर लैंड खरीद लिया दस लाख का, सर चौवन बी में डिडक्शन दे दो, ऐसा थोड़ी होगा। चौवन बी कहता है आपका बेचना भी क्या है एग्रीकल्चर लैंड, और खरीदना भी क्या है एग्रीकल्चर लैंड, तब जाके आपको इसका डिडक्शन मिलेगा। समझ में आई बात आपको? क्या कंडीशन है फटाफट देखिए। कंडीशन नंबर वन, उस जमीन जो होना चाहिए दो साल आपके खेती होनी चाहिए। कौन करेगा सर? मम्मी पापा आप कर लो, दादा दादी कर ले। इसके बाद आपको वो बेचना है, लॉन्ग टर्म होना चाहिए, यानी चौबीस महीने के बाद बेचा हुआ होना चाहिए। खरीदना क्या है? एग्रीकल्चर लैंड ही खरीदना है। कहां पे खरीदना है सर? या आप अर्बन में खरीदो, रूरल में, ये आपकी इच्छा है, लेकिन खरीदने के लिए एक साल पहले वाला भी चलेगा, सेम ईयर भी चलेगा, दो साल बाद वाला भी चलेगा। और दो साल बाद वाले के लिए आप पैसे को जमा करवा दो कहां? Capital gain deposit अकाउंट के अंदर आप जमा करवा दीजिए उसको। सर इसके बाद अगर आपने एग्रीकल्चर लैंड रूरल एरिया में खरीदा तो कोई दिक्कत नहीं, बेच दो, कोई टैक्सेबल ही नहीं होगा। अगर अर्बन एरिया में खरीदा तो तीन साल तक होल्ड करके रखना है, बेचना नहीं है, तभी आपको डिडक्शन मिलने वाला है। सर इसी सभी पॉइंट को सर स्क्रीन पर ट्विटर्स वीडियो डिसेबल्ड आ रहा है, मैं एक बार रिफ्रेश मार देता हूं जिसके भी आ रहा है ट्विटर वीडियो डिसेबल्ड, अभी आ जाएगा ठीक। सर इसके डेफिनेशन को मैंने क्या करा है, अभी मैं पढ़ देता हूं, इस पर क्वेश्चन नहीं ले रहा मैं, सिर्फ मैं इसको पढ़ देता हूं। क्या कहता है पढ़ते हैं। कहता है sir who can claim individual और क्या करना है अर्बन एग्रीकल्चर लैंड, बिकॉज आपका क्या कहता है because agriculture land not a capital, sorry rural agriculture land capital assets है ही नहीं है। मैं इसको अलग से कर देता हूं, हाईलाइट हाईलाइट कर देते हैं तो शायद ज्यादा दिखे। ये लीजिए, कहता है सर अर्बन एग्रीकल्चर आपको लैंड ही क्या करना है, ट्रांसफर मतलब सोल्ड करना है। सर अर्बन शब्द का इस्तेमाल इसलिए किया गया क्योंकि because rural agriculture land not a capital assets, ये मैंने समझा दिया यहीं पे, इसलिए सिर्फ अर्बन शब्द का इस्तेमाल किया गया। सर क्या कितने टाइम के बाद बेचना है, agriculture land should be used by parents agriculture purpose at least two year before the transfer, पुराने आपको किया हुआ होना चाहिए। सर इसके बाद और क्या है, और कहता है आपका कौन सा होना चाहिए सर, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म। हाँ यहां पे मैं बताना भूल गया, एग्रीकल्चर में आपको शॉर्ट टर्म भी दिया गया है, लॉन्ग टर्म भी चलेगा और शॉर्ट टर्म भी चलेगा। सर ये बात है जो डिडक्शन लॉन्ग टर्म भी चलेगा और शॉर्ट टर्म भी चलेगा, इसका ध्यान रखना। मकान में क्या था, सिर्फ लॉन्ग टर्म, यहां पे दोनों है लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म। एक दो सेक्शन है जो शॉर्ट टर्म को अलाउड करता है, जैसे कि एक हमारा शॉर्ट टर्म को और कौन अलाउड करता है, long term, long term, long term, अभी देख लेंगे बाद में। हाँ अगले पेज पे है, कहां पे है, हाँ ये रहा, तो बाद में देख लेंगे, पहले ये देखते हैं। चलिए एलिजिबल, सर एलिजिबिलिटी का मतलब क्या है सर? एलिजिबिलिटी मतलब आपको क्या खरीदना है, आपको वेदर इन रूरल एरिया और अर्बन एरिया, इसका लाइन ना थोड़ा इधर शिफ्ट हो गया था, वेदर एक्वायर, ये पहले ये वाला पहले है, whether acquire agriculture land in rural area और अर्बन एरिया, कहानी ये है, थोड़ा सा वो ना टेबलर फॉर्म में गलत हो गया आगे पीछे, समझ में आया, तो वो समझ जाइएगा जो मैंने कटवा दिया था। Sir max period allowed investment sir within a two year from the date of transfer investment maximum period है, एक साल पहले भी कर सकते हो, आपका मैंने यहां लिखा नहीं है, बाकी आपको मैं किताब में मिल जाएगा।
सर क्वांटम अमाउंट सेम वही लोअर मिलेगा आपको। क्या capital gain डिपॉजिट में? Yes sir, capital gain deposit में आप रख सकते हो। तो ये था हमारा सेक्शन नंबर 54 बी। बताइए इसमें कोई डाउट? प्रोविजन में बताइए। डिडक्शन के लिए मैं एक सवाल ले लूं क्या? करवा देते हैं एक सवाल, या अगली क्लास में करेंगे सवाल। रुक जाइए, पहले इसको तो पढ़ लीजिए, कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। अभी तक क्या क्या हो गया capital gain में, इस पे सवाल अगली क्लास।